मुझा नमस्कार मैं हूँ अनील और आप देख रहे हैं MMC News सहीदों की सहादत की जनकारी होने पर ना सिर्थ उनके परिवार के लोग गंदगीन होते हैं बलकि आसपास और पूरा जनपत गम में डूब जाता है वहीं दूसरी ओर कुछ दिन बिर जाने के बाद लोग सहीद और उसके परिवार को धीरे-धीरे भूलते जाते हैं ऐसे में आज जनपत गाजी पुर को नौजवानों ने एक नई ताबीर लिखने की कोशिस किया है जी हाँ जनपत गाजी पुर के समाजवादी पार्टी से जुड़े कुछ युआ आज जब पूरा देश धनतेरत की खुशियों में सराब हो रहे तब इन नौजवानों ने आज देश की रच्छा करने में सहीद में बीर सहीदों की याद में एक काईकन किया जिसका नाम इन लोगों ने एक दिया सहीदों के नाम दिया इन लोगों का कहना है कि आज हम देश की अंदर जिन बीर सपूतों की वज़े ते सास ले रहे हैं और दमतेरत और दिपावली का पर्व मना रहे हैं इस तेवार के असर पर अगर हम अपने उन बीर सपूतों को ना याद करें तो यह बेमानी होगी इसलिए आज का नोजवान दरजनों की संक्या में इकटा होकर सहीदों की याद में ना सिप दीपक जराया बलकि इन लोगों ने जनपद में रहने वाले परतियक जनपद वासियों से सहीदों के नाम पर परतियक परिवार से कम से कम एक दीपक जिपावली के दिन जलाने की अ इसलिए हम लोग जणपी जनपात्वासिओं से आपील करना चारता हूं रोसे हमारे साहीदों को एक सपुर्ण वांज पूर्ण चैनल लोग यह दीपक जलाकर के अपने गाजिपूर की धरती के जितने भी सहीद हैं और प्रदेश ही नहीं देश के जितने भी सहीद मिलेटरी में हुए हैं उन सबी लोगों को हम लोग साधत से नमन कर रहे हैं और आज यह कारकरम अभीनोब्या के निक्स की प्रदिया एक सहीदों के नाम पे दिया है जलाए जाए हर घर में हर आज दंतेरस के सुब उसर पर बहुत लोग दिवाली या धंतेरस में ब्यासते हैं पर हम इवाओ की टीम ये सोचिये कि सहीदों के एक दिया जला के उनको याग किया जाए है हमारे गाजी पुजिले से बहुत लोग सहीद हुए है पर उनको सुनने वाला उनको जानने वाला उनको कोई नहीं है हमारे इवाओ टीम उनके नाम से एक दिया जलाके इवाओ को ये संदेज देना चाहती है कि जो लोग सहीद हुए देश के नाम से उनने याद किया जाए